दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे steel use as per thumb rule, यानी कि थंब रूल के अकॉर्डिंग जो है कौन से स्ट्रक्चरल मेंबर में कितने एम एम का मिनिमम जो है steel हमको प्रोवाइड करना चाहिए और कौन सा स्ट्रक्चरल मेंबर का साइज जो है कम से कम कितना होना चाहिए, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। दोस्तों, यहाँ पे दो कॉलम है, पहला है टाइप्स ऑफ वर्क, इसमें वर्क लिखे हुए हैं, और दूसरा है मिनिमम यूज ऑफ steel, यानी कि steel का जो है कम से कम कितना यूज होना चाहिए कौन से वर्क में। सबसे पहले है RCC beams साइज, यानी कि जो RCC beams होते हैं उनकी साइज जो है वो कम से कम कितनी होनी चाहिए। दोस्तों, nine inches into nine inches, यानी कि यदि हम एम एम में बात करें तो दो सौ तीस एम एम इंटू दो सौ तीस एम एम की जो है RCC beams कम से कम होनी चाहिए। अगला स्ट्रक्चर है RCC column. दोस्तों, RCC column की जो साइज है वह कितनी होनी चाहिए, तो ये भी RCC column की भी साइज है वो nine inches into nine inches, यानी कि दो सौ तीस एम एम इंटू दो सौ तीस एम एम की होनी चाहिए। अगला जो स्ट्रक्चर है वो है Foundation. दोस्तों, Foundation जो है वो कितने बाई कितने की होनी चाहिए, तो दोस्तों Foundation कम से कम जो है एक मीटर बाई एक मीटर की होनी चाहिए। जो भी हम फुटिंग बनाते हैं, Columns के Foundation बनाते हैं, तो दोस्तों जो फुटिंग है, फुटिंग का जो जाल हम बनाते हैं वो कम से कम एक मीटर बाई एक मीटर का होना चाहिए, इससे छोटा जो है वो नहीं होना चाहिए। दोस्तों, इसका जो बियरिंग कैपेसिटी होता है एक मीटर बाई एक मीटर फुटिंग का, उसका जो है वो होता है load bearing capacity more than thirty T, यानी कि तीस टन से ज़्यादा इसका जो है बियरिंग कैपेसिटी होता है। दोस्तों, अगला जो स्ट्रक्चर है वो है square column. दोस्तों, जो square column है इसमें कितना steel बार यूज होना चाहिए। दोस्तों, जो है square column में कम से कम four nose steel bar use होना चाहिए और वो कम से कम जो है वो बारह एम एम डाया के होने चाहिए और उनका ग्रेड जो है वो F E four one five होना चाहिए। दोस्तों, steel पे जो देखेंगे तो steel पे लिखा रहता है, डाया लिखा रहता है ट्वेल्व एम एम और उसी में लिखा रहेगा F E four one five या एफ ई फाइव हंड्रेड या एफ ई फाइव फिफ्टी या एफ ई सिक्स हंड्रेड, ये जो है steel का ग्रेड होता है। तो दोस्तों, कम से कम F E four one five grade होना चाहिए और बारह एम एम डाया कम से कम होना चाहिए। दोस्तों, अगला जो है वो circular column, जो गोल कॉलम होते हैं वह उसमें जो है कम से कम छः नग जो है steel बार होना चाहिए। कितना? छः नोज।
और उसका जो डाया होना चाहिए वो कम से कम बारह एम एम का होना चाहिए। और इसमें जो ये भी इसका ग्रेड जो है कम से कम F E four one five का होना चाहिए इसका steel ग्रेड। अगला हम लोग बात करते हैं Beam का। दोस्तों Beam में जो है कम से कम दो नोज यानी कि दो नग जो है बारह एम एम डाया का बॉटम में होना चाहिए, यानी कि Beam के जो बॉटम में दो steel हों वो कम से कम बारह एम एम डाया का हो और जो है दो नो नोज जो है यानी कि दो नग जो है वो टेन एम एम डाया का steel हो जो टॉप में हो। उसके बाद अगले हम लोग बात करते हैं वन वे Slab का। दोस्तों वन वे Slab में जो है मेन बार जो है वह एट एम एम डाया का हो और एट द रेट ऑफ छः इंच सेंटर टू सेंटर हो मेन बार, और डिस्ट्रीब्यूशन बार जो है वो कम से कम छः एम एम का हो, कम से कम छः एम एम का हो। आठ एम एम का दें और अच्छा है, लेकिन छः एम एम से कम का नहीं होना चाहिए डिस्ट्रीब्यूशन बार। दोस्तों आजकल छः एम एम का बार तो यूज हो ही नहीं रहा है, आजकल जो है वो एट एम एम का ही steel बार हर जगह यूज हो रहा है। लेकिन ये थंब रूल के अकॉर्डिंग, जो बहुत पुराने थंब रूल बने हुए हैं उसके अकॉर्डिंग है, जब छः एम एम का steel बार चलता था तो जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है वो कम से कम छः एम एम का होना चाहिए, छः इंच सेंटर टू सेंटर पे। अच्छा, उसके बाद टू वे Slab है। जो टू वे Slab हैं वो टू वे Slab में मेन बार जो है वो दस एम एम के होने चाहिए, छः इंच की दूरी पे, छः M M centre to centre पे। अच्छा, और डिस्ट्रीब्यूशन बार कम से कम एट एम एम की होनी चाहिए, छः इंच सेंटर टू सेंटर, यानी कि बीच से बीच की दूरी steel की छः इंच होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं Foundation जाल की। Foundation जो जाल हम लोग बांधते हैं, Footings का जो जाल बांधते हैं, उस जाल में जो है मेन बार कम से कम आठ एम एम का होना चाहिए, छः inch centre to centre spacing पे, और जो है डिस्ट्रीब्यूशन बार भी जो है आठ एम एम का होना चाहिए एट द रेट ऑफ छः M M centre to centre के स्पेसिंग पे। दोस्तों यह तो था एज पर थंब रूल की मिनिमम steel बार। ये है मिनिमम steel बार जो है हम कितना यूज कर सकते हैं इसके बारे में। दोस्तों अपने बजट के हिसाब से, अपनी बिल्डिंग की मजबूती के हिसाब से आप जो है इसके, इससे जो है बड़े डाया के steel जो है आप यूज कर सकते हैं, ताकि जो है आपके बिल्डिंग में अधिक मजबूती आए और ज़्यादा दिनों तक बनी रहे। दोस्तों यह था minimum use of steel as per thumb rule. दोस्तों यह वीडियो हमारा आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video. Thank you.